किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल डी एग्रीकल्चर में। किसान भाइयों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्वार के भाव के बारे में। किसान भाइयों दीपावली के आसपास ग्वार का क्या भाव रहेगा, ग्वार में तेजी आएगी या मंदी, किन कारणों से ग्वार के भाव में तेजी बढ़ सकती है और आगे हमें ग्वार का क्या भाव देखने को मिलेगा। किसान भाइयों इस वीडियो में हम ग्वार की तेजी मंदी रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों आप वीडियो में अंत तक बने रहिए और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित एवं मंडी भाव की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्वार के भाव के बारे में। किसान भाइयों अभी ग्वार के भाव की बात करें तो अभी ग्वार का भाव छः हज़ार से सात हज़ार पाँच सौ के मध्य ग्वार का भाव हमें देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों अभी ग्वार के भाव में कोई खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा है। ग्वार का बाजार अभी एक समान देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों पहले ग्वार का भाव तीन हज़ार से पाँच हज़ार के मध्य ग्वार का भाव देखने को मिला था, किंतु किसान भाइयों अभी कुछ दिनों से ग्वार के भाव में सुधार हुआ है और ग्वार का भाव अभी छः हज़ार से सात हज़ार पाँच सौ के मध्य ग्वार का भाव देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों न तो ग्वार के भाव में तेज़ी देखने को मिल रही है और न ही मंदी देखने को मिल रही है। ग्वार का बाजार एक समान देखने को मिल रहा है। किसान भाइयों अब हम बात करते हैं कि दीपावली के आसपास ग्वार का क्या भाव रहेगा, किन कारणों से ग्वार के भाव में तेज़ी बढ़ सकती है। किसान भाइयों ग्वार में तेज़ी बढ़ने के बहुत सारे कारण हैं जिससे ग्वार के भाव में तेज़ी बढ़ सकती है। किसान भाइयों ग्वार की बुआई की बात करें तो किसान भाइयों ग्वार की बुआई सबसे ज़्यादा राजस्थान में की जाती है, किंतु किसान भाइयों इस साल पिछले साल के करते ग्वार की बुआई बहुत ही कम हुई है। किसान भाइयों जिन क्षेत्रों में ग्वार की फसल की बुआई हुई है वहां अत्यधिक बारिश के कारण ग्वार की फसल में काफ़ी नुकसान हुआ है और जिन क्षेत्रों में ग्वार की फसल की बुआई हुई है वहां बारिश समय पर न आने के कारण ग्वार की फसल ऐसे ही सूख रही है। किसान भाइयों एक तो पिछले साल के करते ग्वार की फसल की बुआई कम हुई है और जो अत्यधिक बारिश के कारण ग्वार की फसल में काफ़ी नुकसान हुआ है। किसान भाइयों इसमें हम बात करें तो मंडियों में ग्वार की आवक हमें कम देखने को मिलेगी। किसान भाइयों मंडियों में अभी ग्वार की अच्छी खासी डिमांड देखने को मिल रही है। किसान भाइयों अगर ग्वार की फसल समय पर मंडियों में न आती है तो ग्वार के भाव में बहुत ही ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। किसान भाइयों कुछ जानकारों का मानना है कि अक्टूबर महीने के अंत में ग्वार के भाव में बहुत ही ज़ोरदार तेज़ी आएगी, क्योंकि किसान भाइयों त्योहारी सीजन के चलते हर साल ग्वार की अच्छी खासी डिमांड होती है। किसान भाइयों, अगर इस साल भी ग्वार की अच्छी खासी डिमांड होती है तो ग्वार के भाव में भयंकर तेज़ी देखने को मिल सकती है। किसान भाइयों, एक तो ग्वार की फसल की बुआई कम हुई है और एक बारिश न आने के कारण ग्वार की फसल ऐसे सूख रही है और जिन क्षेत्रों में ग्वार की बुआई हुई है वहां अत्यधिक बारिश आने के कारण ग्वार की फसल में काफ़ी नुकसान हुआ है। किसान भाइयों, अभी मंडियों में ग्वार की अच्छी खासी डिमांड देखने को मिल रही है। किसान भाइयों, अगर आने वाले समय में यानी कि अक्टूबर महीने के अंत में ग्वार की फसल मंडियों में समय पर न आती है और अगर ग्वार की आवक हमें कम देखने को मिलती है और आगे भी अगर ग्वार की ऐसी डिमांड होती है तो ग्वार के भाव में काफ़ी सुधार देखने को मिल सकता है और ग्वार के भाव में बहुत ही ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिल सकती है और ग्वार का भाव बीस हज़ार से अधिक देखने को मिल सकता है। किसान भाइयों, अनुमान तो यही लगाया जा रहा है कि दीपावली के आसपास ग्वार के भाव में सुधार हो सकता है और ग्वार का भाव बीस हज़ार से भी अधिक देखने को मिल सकता है। किसान भाइयों, क्या ग्वार का भाव बीस हज़ार का आंकड़ा छू सकेगा? इसमें आपकी क्या राय है comment करके ज़रूर बताएं। और ये थी एक छोटी सी जानकारी, अगर जानकारी पसंद आई हो तो अपने किसान दोस्तों के साथ अधिक से अधिक share करें। किसान भाइयों, मिलते हैं अगली से नई वीडियो नई जानकारी के साथ। किसान भाइयों, आप अपने माल को बेचने व खरीदने का निर्णय अपने स्वयं के मार्ग से लें। किसान भाइयों, ये हमारे विचार थे। किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।